जो है मेलानिन की कमी है वो भी पूरी हो जाए और बाल हमारे नेचुरल तरीके से, ऑर्गेनिक तरीके से बालों में कालापन आना शुरू हो जाए। तो ये देखिए मैं इसके अंदर जो है, hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। आज जो मैं रेमेडी बताने वाली हूँ बहुत ईजी है, बहुत आसान तरीके से आप लोग जो है दो से तीन स्टेप से ही अपने safed balokokalakaisekare कर सकते हैं, बालों को काला, घना और सुंदर चमकदार बना सकते हैं, वो भी घर बैठे। ना आपको कोई मेहंदी यूज़ करनी पड़ेगी, ना कोई डाई यूज़ करनी पड़ेगी, ना कोई केमिकल, ना आपके बालों को कोई साइड इफेक्ट होगा, ना कोई आप लोगों को एलर्जी होने वाली। आप जो है कुछ ही मिनटों में अपने बालों को जो है जड़ से काला कर सकते हैं और ना आपके बालों में झड़ना शुरू होंगे और safed baal चुटकियों में काले हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो जो आज की यूज़फुल होने वाली है। अगर अच्छी लग जाए तो क्या कीजिएगा, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फैमिली फ्रेंड के साथ, सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, फेसबुक, जहाँ भी आप लोग एक्टिव रहते हैं। और हाँ, साथ के साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं। नीचे रेड कलर का बटन है, उसे प्रेस कर दीजिए। जब भी कोई लेटेस्ट वीडियो आएगी तो सबसे पहले आप इसे वॉच कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ, अगर आप लोग मुझे जो है जाना इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहते हैं उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और कुछ भी क्वेरी है, किसी चीज़ का लिंक चाहिए प्रोडक्ट का, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, नहीं तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो में जाके जो है चेक भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वैसे टाइटल हमने देख के तो काफ़ी अच्छे से गेस कर ही लिया होगा, फिर भी मैं बताना चाहूँगी कैसे हम अपने सफ़ेद बालों को जड़ से काला कर सकते हैं। तो चलिए बालों को काला करने का तरीका बताया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले आपको एक बाउल लेना होगा, कोई लोहे की कढ़ाई नहीं ले सकते, वैसे आप उसको भी ले सकते हैं, बट मैं यहाँ जो है कांच की एक कटोरी लूँगी। हाँ, याद रखिएगा यहाँ पर आपको जो है कोई स्टील की कटोरी नहीं लेना है। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ जो लेने वाली हूँ नीम लीफ पाउडर। नीम लीफ पाउडर होता है, इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे एंटीफंगल से बचाता है और हमारे जो है बालों के मेलानिन की कमी को पूरा करता है। साथ के साथ ये हमारे जो पिगमेंटेशन से हमें जो बचाता है। तो देखिए, मैं यहाँ जो है आधा चम्मच के करीब जो है, आधा से बिल्कुल थोड़ा ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, ये देख सकते हैं। तो यहाँ नीम पाउडर मैं ले रही हूँ। नीम पाउडर ज़रूर लीजिएगा। अगर आपके आसपास कोई नीम, अगर नीम के पेड़ है तो आप उसका पानी भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ जो है नीम पाउडर ले रही हूँ और साथ के साथ मैं इसके अंदर लेने वाली हूँ थोड़ा सा इंडिगो पाउडर। अगर आप लोग स्किप करना चाहते हो तो इंडिगो पाउडर को स्किप भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ थोड़ी सी मात्रा में ही लूँगी। देख सकते हैं आप, ये हमारे दाढ़ी, मूछ, बालों को अच्छे से काला करता है। यहाँ हमें सबकी क्वांटिटी को बिल्कुल थोड़ा जो है चौथा ही हिस्सा हमें इसको लेना होगा। देख सकते हैं, यहाँ मैं इंडिगो पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। और हाँ, साथ के साथ मैं इसके अंदर जो हिबिस्कस पाउडर ऐड कर रही हूँ, जो बालों में ग्रोथ करेगा, वॉल्यूम अच्छी लाएगा, स्ट्रेंथ अच्छे बालों की होगी और बालों में शाइनिंग हो जाएगी और आपके बाल जो है किसी स्टार से कम नहीं लगोगे। आप लोगों के बाल जो है बहुत ज़्यादा सिल्की एंड शाइनिंग होने शुरू हो जाएंगे, बिल्कुल फ्रेश लुक लगने लग जाएगा कि आपके बाल जो है बहुत ज़्यादा जो है अच्छे होने शुरू हो जाएंगे। तो मैं यहाँ जो हिबिस्कस पाउडर ले रही हूँ, तो दिखा देती हूँ हिबिस्कस पाउडर भी आपको। ये देख सकते हैं, इस तरीके का एक गुड़हल का फूल होता है, उस तरीके का ये होता है। तो मैं यहाँ जो इसको ले रही हूँ, ये देख सकते हैं, आधा चम्मच के करीब ही ले रही हूँ मैं इसको भी। इससे बालों में बड़ी अच्छी शाइनिंग आ जाती है और हमारे बालों को बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें लेने के बाद मैं इसके अंदर जो है थोड़ा सा नीम ऑयल ले रही हूँ। बिल्कुल ऑर्गेनिक होना चाहिए जिससे कि आपके बाल जो है नेचुरल तरीके से काले हो जाए। हाँ, याद रखिएगा इसके अंदर कोई भी पानी और गुनगुना पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है हमें। तो यहाँ मैं जो नीम ऑयल ले रही हूँ और साथ के साथ अगर आपको लगता है आपको इसके अंदर मेहंदी ऐड करना है तो आप मेहंदी भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं थोड़ा सा यहाँ पर जो है काला कत्था ले रही हूँ। ये देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं इसके अंदर काला कत्था लूँगी जिससे कि हमारे बालों में बहुत ज़्यादा नमी आ जाए, हमारे बालों में बहुत ज़्यादा जो है वॉल्यूम बहुत अच्छी हो जाए, हमारे जो है बालों की जो है, अ, मेलानिन की कमी है वो भी पूरी हो जाए और बाल हमारे नेचुरल तरीके से ऑर्गेनिक तरीके से बालों में कालापन आना शुरू हो जाए। तो ये देखिए मैं इसके अंदर जो है थोड़ा सा ये ले रही हूँ काला कत्था। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेना होगा। मिक्स करने के बाद अब आप देखिएगा, अगर आपको लगता है कि इसके अंदर मेहंदी ऐड करना चाहते हैं, एक परसेंट अगर आपको लगता है करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आपको पता है मेहंदी ज़्यादातर जो लाल या ऑरेंज कलर ही देती है, उसको फ़ायदा नहीं है उसको जो है मिक्स करने का। हम जो है बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से, नेचुरल तरीके से हम अपने बालों को काला करके दिखा रहे हैं, तो हमने इसके अंदर ये सारी चीज़ें ऐड कर दी। अगर आपको लगता है कि ये, अ, अगर आप इसके अंदर ऑयल जो है नीम ऑयल ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप क्या कीजिएगा, थोड़ा सा गुनगुना पानी ऐड करके भी आप इसे बालों पे लगाइएगा। हफ्ते में 2 से 3 बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और 30 से 40 मिनट के लिए ही अपने बालों पे लगाइएगा। और देखिए स्पेशली आप लोगों को गर्मियों में तो आप 20 से 25 मिनट हो जाएगा, पर सर्दियों में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि बालों को सूखना, बालों में लगाया हुआ ये पेस्ट जो है आपके थोड़े से टाइम लगाता है। तो ये पेस्ट हमारा बन के तैयार हो गया। बस आपको जो इसी तरीके से इसको बनाना है, लगाना है और अपने बालों को स्वस्थ बना सकते हैं, काला बना सकते हैं। और हाँ, अगर आप लोगों के पास जो है, अ, काला कत्था नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा पास करके दिखाती हूँ आपको। देख सकते हैं ये हमारा पेस्ट बनके तैयार हो गया। ऐसा नहीं है कि काला कत्था डालने से ही इसका रंग अच्छा आया, नहीं, ऐसा नहीं है। काला कत्था के बिना भी आपके बाल जो है काले हो सकते हैं। अगर आप ये सारी चीज़ें इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे तो देखेंगे आपके बाल जो नेचुरल तरीके से काले होने शुरू हो जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये मैंने मिक्स कर लिया है। बस आपको इसके अंदर सबको मिक्स करना है और अपने बालों पे लगाइएगा, तुरंत आपके बाल जो है काले हो जाएंगे। हाँ, बट इसको 2 से 3 मिनट अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा, तभी आप लोगों को बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। और इसको देखिए मैंने एक कांच के बाउल में बनाया है। कांच के बाउल में मिक्स करने के बाद ही आप इसे लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं कितना ज़्यादा एक काला कलर आ चुका है। ये हाथों में बिल्कुल चिपकने लग गया, बस इसी तरीके से बालों में लग जाएगा। बस आपको करना क्या है, सिर्फ आपको क्या एक हाथों में ग्लव्स पहन लीजिए, कोई भी आप जो ऐसा चीज़ पहन लीजिए जिससे कि आपके बाल जो है काले होने शुरू हो जाए। तो देख सकते हैं कितना अच्छा सा ये पेस्ट बन चुका है। बस अभी ये थोड़ा सा घुला नहीं है, सारे जो है इनके महीन महीन कण रह गए हैं। तो आपको क्या कीजिएगा, 2 से 3 बार जो इसको अच्छे से जो है अच्छे से मिक्स कर लीजिए 2 से 3 मिनट तक, तभी आप लोगों को बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो देख सकते हैं इस तरीके के आपका जो काला रंग होना शुरू हो जाएगा, इस तरीके का। बस आपको बालों पे लगाना है और अपने बाल तुरंत काले कीजिएगा। चलिए friend, bye bye, good bye, और फिर मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care.
देखा आपने इसे बनाने का तरीका, लगाने का तरीका, सभी चीज़ें बहुत आसान है। आप जो है कुछ ही मिनटों में बना के जो है अपने बालों को काला, घना, सुंदर, चमकदार बना सकते हैं, जिससे कि आपके बालों में जो मेलानिन की कमी है वो भी पूरी हो जाएगी, बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, साथ के साथ बालों में रौनक आ जाएगी, चमकदार हो जाएंगे। और इन इंग्रेडिएंट से जो है आप अपने बालों को मिनटों में काला कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, इस वीडियो को मैं एंड करना चाहूँगी। और हाँ, याद रखें अपने धूप में जो है विटामिन जी डी जो है अपने बालों को ज़रूर लगाइएगा। जब भी आप ऑयलिंग करते हैं तो एक से आधा घंटा जो अपने बालों के लिए जो है धूप ज़रूर लगाइए, जिससे कि आप लोगों की जो मेलानिन की कमी है, अगर जो सफ़ेद बालों की जो बार बार समस्या है वो भी आप लोगों को उससे निजात मिल जाएगी। क्योंकि एक साइंस में एक जो रिसर्च आया था कि विटामिन डी और विटामिन ई अगर हम लोगों को बालों को अच्छे से पोषण मिलेगा, जिससे कि हमारे बाल जो है काले घने होने शुरू हो जाएंगे। क्योंकि काफ़ी लोग जो पता है कि धूप से काफ़ी एलर्जी करते, कहते हैं कि हमारा वो टोन, हमारी स्किन टोन जो है ब्लैक हो जाएगी, काले हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप लोग अच्छे से केयर करके अपने बालों के ध्यान रखेंगे तो आप लोग अपने बालों को धूप ज़रूर लगाइएगा। और जो है हफ्ते में 2 से 3 बार नारियल का तेल या ऑलिव ऑयल या सरसों का तेल जो भी आप लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो आप इसे लगाइएगा। देखिएगा आपके बाल जो है 1 से 2 महीने में काले घने सिल्की तो होंगे, साथ के साथ सफ़ेद बालों की समस्या भी खत्म हो जाएगी। और हाँ, जितना हो सके आप लोग बीट रूट, जिसे जो चुकंदर कहा जाता है, चुकंदर का जूस पियेंगे तो देखिएगा उससे भी आप लोगों को बालों को निजात मिल जाएगी, सफ़ेद बालों से आप लोगों को हमेशा के लिए छुट्टी मिल जाएगी। तो चलिए फ्रेंड, इस वीडियो को मैं एंड करना चाहूँगी। बाय बाय, टेक केयर। जो जो मैंने टिप्स बताया उसको जरूर फॉलो कीजिएगा। Bye bye.